हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों कैसे हैं आप लोग? अच्छा दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि इंग्लिश हमारे लिए एक फॉरेन लैंग्वेज है, इंग्लिश हमारे लिए एक विदेशी भाषा है, हमारी मातृभाषा तो है नहीं, और इसीलिए इंग्लिश में बाकी चीज़ें तो हम सीख भी लेते हैं, लेकिन pronunciation, उच्चारण सीखने में हमको बड़ी दिक्कत होती है। दिक्कत यह है कि इसके ज़्यादा टीचर्स भी नहीं हैं, तो ज़्यादातर तो हम दूसरों को सुन के अंदाज़ा लगा के काम चलाते हैं अपना, और इससे हमको बड़ी दिक्कत होती है। कई बार तो बहुत ज़्यादा एम्बैरेसिंग सिचुएशंस में फंसना पड़ जाता है आदमी को। अच्छे माहौल में बैठे हुए मुंह से गलत वर्ड निकल गया, गलत उच्चारण निकल गया और सब लोग हम पर हंस देते हैं। तो दोस्तों इससे बड़ी दिक्कत होती है। दूसरी दिक्कत क्या है, लॉन्ग रन वाली दिक्कत, कि अगर इंग्लिश में गाने सुन रहे हैं तो समझ में नहीं आता, फिल्म इंग्लिश में फिल्म देख रहे हैं समझ में नहीं आता। तो इसीलिए करेक्ट pronunciation सीखना बहुत ज़रूरी है। सीखें कैसे, ये बहुत बड़ा चैलेंज है। तो मेरे चैनल पर एक प्लेलिस्ट है जिसका नाम है लर्न English pronunciation, उच्चारण सीखें। उसमें मैंने बहुत सारे वीडियोस तरह तरह के रूल्स में उच्चारण के बता रहा हूँ, जो अमूमन टीचर्स, जनरली टीचर्स नहीं बता पाते, हमारे देश में सीखना मुश्किल है। तो वो आपको वीडियोस देखने चाहिए, उससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। अच्छा दोस्तों, उसी कड़ी में आज हम सीखने जा रहे हैं वर्ड स्ट्रेस। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है दोस्तों, आपको एंड तक पूरे वीडियो को देखना चाहिए और बहुत ध्यान से एक एक बात को सुनना और समझना चाहिए, तभी आप इसको ठीक से सीख सकते हैं। अच्छा दोस्तों, आप में से कुछ लोग अगर पहली बार आज ये वीडियो देख रहे हैं तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि वो जो मैं आपको प्लेलिस्ट बता रहा था लर्न English pronunciation, उसे मेरे दो वीडियोज़ हैं। उनका नाम है international phonetic alphabet part one and part two. Part one में मैंने वावल साउंड्स यानी वॉवेल साउंड्स के बारे में बताया और पार्ट टू में कॉन्सोनेंट साउंड्स के बारे में बताया। आपको वो वीडियोस देखने के बाद ये वीडियो देखना चाहिए, आज की क्लास देखनी चाहिए, इससे बातें ज़्यादा अच्छी तरह से आपकी समझ में आएंगी। तो दोस्तों, हम अपनी क्लास को शुरू करते हैं और क्लास हमारी वर्ड स्ट्रेस की है। दोस्तों, ये वर्ड स्ट्रेस का मीनिंग होता क्या है? वर्ड स्ट्रेस का मतलब ये होता है कि किसी भी शब्द में किसी खास पॉइंट पर हमको दबाव डालना होता है करेक्ट pronunciation करने के लिए, शुद्ध उच्चारण करने के लिए। ये जो खास पॉइंट है ये हम कैसे समझेंगे, इसको समझने के लिए पहले हमको ये समझना पड़ेगा कि इंग्लिश का कोई भी वर्ड जो है आप उसको हिस्सों में बांट सकते हैं, अगर वो थोड़ा लंबा वर्ड है तो। अलग-अलग हिस्सों में एक वर्ड को बांटा जा सकता है। ये जो अलग-अलग हिस्से हैं इन्हीं को syllable कहते हैं और इन्हीं में से किसी syllable पर स्ट्रेस पड़ता है, यानी ज़्यादा देर तक रुकना होता है। इसी को वर्ड स्ट्रेस या syllable stress भी कहते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम यही समझते हैं कि syllable क्या होता है। जैसे मैं आपको बता रहा था अभी, एक शब्द के जो टुकड़े हैं, अलग-अलग टुकड़ों में जो एक वर्ड को बांट सकते हैं। अगर ये चीज़ समझ में नहीं आ रही कि एक वर्ड को कैसे टुकड़ों में बांट सकते हैं, तो अभी हम थोड़ी देर में आपकी समझ में आ जाएगा। सबसे पहले इसकी spelling S Y double L A B L E, और इसको पढ़ेंगे कैसे, इसको ऐसे पढ़ेंगे, syllable. ये ल के बाद आधा अ है, यानी ल पर आपको थोड़ा सा रुकना है और इसको पढ़ना है syllable. इसको दोस्तों syllable नहीं पढ़ेंगे जैसा कि हम लोग पढ़ लेते हैं। जैसे इससे मिलता जुलता एक और भी तो वर्ड है ना, सिलेबस। जैसे स्कूल में कॉलेज में बोलते हैं हमारा कि मुझे अपना सिलेबस कंप्लीट करना है, उसका भी उच्चारण दोस्तों ऐसे ही होगा, सिलेबस।
सिलेबस, न कि सिलेबस। सिलेबस और वैसे ही है ये syllable. तो syllable जैसे मैं आपको बता रहा था, वर्ड को जो अलग अलग टुकड़ों में बांट सकते हैं उन्हीं टुकड़ों को syllable कहते हैं। इसकी डेफिनेशन भी समझ लेते हैं। डेफिनेशन है इसकी दोस्तों, any of the units into which a word is divided, वो सारे यूनिट्स या उनमें से एक यूनिट जिनमें उन उन वो यूनिट्स जिनमें एक वर्ड को बांटा गया है, जो अलग अलग टुकड़े या अलग अलग हिस्से हैं, containing a vowel sound and one or more consonants, यानी कि उन हिस्सों में एक वॉवेल होगा, मतलब जिसका करेक्ट pronunciation है वाउल, ये मैं आपको बता चुका हूं, लेकिन हम लोग इंडिया में उसको वॉवेल बोलते हैं। तो उन यूनिट्स में एक वॉवेल साउंड यानी वाउल साउंड और एक एक या एक से ज़्यादा कॉन्सोनेंट्स होने चाहिए। आप समझ गए? मैं आपको फिर से एक्सप्लेन करता हूं कि कोई एक वर्ड है, अगर अगर उसको अलग अलग हिस्सों में बांटा गया है तो हर वो हिस्सा जिसमें एक वॉवेल है और एक या एक से ज़्यादा कॉन्सोनेंट है को ही syllable कहा जाता है। आप समझ गए? अगर अभी भी ठीक से समझ में नहीं आया है तो हम इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। एग्जाम्पल से सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। जैसे एक वर्ड लिखा है दोस्तों मैंने यहाँ पर, सिट, इसकी स्पेलिंग S I T sit, ये एक वर्ब है और इसको पढ़ते कैसे हैं, ऐसे सिट, उच्चारण भी लिखा है मैंने। सिट का मतलब होता है बैठना। अगर आप ध्यान से देखें तो एस एक कॉन्सोनेंट है, आई एक एक वॉवेल है और टी एक कॉन्सोनेंट है, यानी ये जो वर्ड है इसमें एक ही यूनिट है जिसमें एक वावल साउंड है, एक वॉवेल है आई और दो कॉन्सोनेंट्स है, यानी कि ये जो वर्ड है ये एक सिंगल syllable का वर्ड है, इसमें एक से ज़्यादा syllable नहीं हो सकते क्योंकि एक ही वावल साउंड है। ठीक है, अब हम आते हैं दूसरे वर्ड पर जिसमें दो syllable होंगे। जैसे ये वर्ड है present, P R E S E N T. इस वर्ड को, ये एक नाउन होता है जब, तब इसका मीनिंग होता है उपहार। हम कहते हैं ना मुझे उसको एक प्रेजेंट देना है, यानी जो हम बोलते हैं गिफ्ट देना है। गिफ्ट और प्रेजेंट की सेम मीनिंग हो सकती है जब दोनों नाउन है तब। और उच्चारण दोस्तों इस प्रकार से होगा, प्रेजेंट। अच्छा, अगर ध्यान से देखें तो इसमें दो सिलेबल्स हैं। कैसे? एक ये रहा वावल साउंड ई और ये दूसरा हिस्सा है जिसमें एक वावल साउंड है। तो पी आर ई में ई एक वावल है, पी और आर कॉन्सोनेंट्स है। एस ई एन टी में ई एक वावल है और एस एन और टी तीन कॉन्सोनेंट्स हैं, यानी इसमें दो हिस्से हैं, तो ये डबल syllable का वर्ड है। तो सिट सिंगल syllable है, प्रेजेंट डबल syllable है। अब हम आते हैं ऐसे वर्ड पर जिसमें तीन syllable होंगे। ये वर्ड है दोस्तों रिप्रेजेंट। रिप्रेजेंट का मीनिंग होता है पुनः दोबारा से प्रस्तुत करना किसी भी चीज को। जैसे आपने एक बार कोई चीज कहीं पर जाके रखी थी, कोई रिपोर्ट, तो आपसे कहा गया कि नहीं इस रिपोर्ट में कोई कमी है, आप इसको दोबारा से बना के लाओ, तो आपने दोबारा उसको फिर से बनाया और जब दोबारा सामने रखा अपने बॉस के या किसी किसी या सीनियर के सामने, तो दोबारा से आपने प्रस्तुत किया, वही इसका मीनिंग है जब ये वर्ब होता है तब, और जब ऐसा उच्चारण होता है तब। तो इसको अगर ध्यान से देखें तो इसमें आर और ई एक यूनिट है, एक syllable है जिसमें ई एक वाव, वा, वावल है, वॉवेल है, पी आर ई दूसरा हिस्सा है जिसमें ई एक वॉवेल है और आर, पी और आर कॉन्सोनेंट है। एस ई एन टी तीसरा हिस्सा जिसमें ई एक, एक वॉवेल है और एस और एन और टी तीन कॉन्सोनेंट्स हैं। तो इसको तीन हिस्सों में बांट सकते हैं, यानी इस ये जो वर्ड है ये ट्रिपल syllable का वर्ड है, इसमें तीन सिलेबल्स हैं, तीन हिस्से हैं। तो इसको पढ़ेंगे रिप्रेजेंट, इस प्रकार से इसको पढ़ना है। तो दोस्तों आप समझ गए कि syllable क्या होता है। अगर आप, मुझे उम्मीद है कि आप ऐसे आइडेंटिफाई कर लेंगे कि एक वर्ड कितने सिलेबल्स में बटा हुआ है। अगर आपको दिक्कत हो तो मैं आपको एक दूसरा तरीका बता देता हूँ, और ये बहुत ही कमाल का तरीका है। इसको सीखने के बाद syllable को आइडेंटिफाई करने में आपको कभी दिक्कत नहीं होगी। तो कैसे करना है दोस्तों, तीन वर्ड्स हमारे सामने, आपको ताली बजाना तो आता ही है, सबको ताली बजाना आता है, ऐसे हम बजाते ताली। आपको क्या करना चाहिए, जैसे ये वर्ड है सिट, आप एक बार ताली बजाइए और ये वर्ड आपको बोलना है। देखो मैं आपको करके दिखाता हूँ, सिट, एक ताली में वर्ड खत्म हो गया ना, सिट, यानी ये सिंगल syllable का वर्ड है। अब हम आते हैं दूसरे वर्ड पे, प्रेजेंट। देखो प्रेजेंट, दो तालियों में खत्म हो गया वर्ड, यानी ये डबल syllable का वर्ड है। ये है रिप्रेजेंट, तीन बार ताली बजी, तीन बार में वर्ड खत्म हुआ, यानी कि तीन तालियों में, यानी कि ये ट्रिपल syllable का वर्ड है। ऐसे भी आप सिलेबल्स को आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि एक वर्ड में कितने syllable हैं। दोनों तरीके लगाने चाहिए, समझ में आ ही जाएगा आखिरकार कि इस वर्ड में कितने syllable हैं। तो आप समझ गए कि syllable क्या होता है। अब हम आते हैं स्ट्रेस पर, उसके बाद हमको सीखना है स्ट्रेस। स्ट्रेस का मीनिंग क्या होता है दोस्तों? स्ट्रेस का मीनिंग होता है दबाव, जो दबाव हम, हम पर पड़ता है या हम किसी पर डालते हैं, या जो यहाँ पर हम वर्ड स्ट्रेस सीख रहे हैं कि वर्ड में दबाव कैसे पड़ेगा। ये मैं आपको हिंदी के एक वर्ड के एग्जाम्पल से पहले बताता हूँ। हमको हिंदी की मदद लेनी है क्योंकि हिंदी हमारी भाषा है, उससे मदद लेके हम अंग्रेजी को ठीक से सीख सकते हैं। दोस्तों ये वर्ड है राजनीति, आप सभी को हिंदी आती होगी। यहाँ अगर आप देखेंगे नी में बड़ी ई लगी हुई है और ती में छोटी ई लगी हुई है। जहाँ बड़ी ई है, हम सबको बचपन में सिखाया गया था कि जहाँ बड़ी ई हो वहाँ ज़्यादा देर तक रुकना है, जहाँ छोटी ई है वहाँ हमको कम देर तक रुकना है। तो हमको इसको कैसे पढ़ना चाहिए? हमको इसको पढ़ना चाहिए राजनीति। नी पर ज़्यादा देर रुकेंगे, ती पर कम रुकेंगे। हमको इसको पढ़ना चाहिए राजनीति। हाँ, ये अलग बात है कि हम सभी लोग इसको ठीक से नहीं पढ़ते, हम इसको पढ़ देते हैं राजनीति, वो गलत उच्चारण है। जब हम बोलते हैं राजनीति तो हम दोनों में बड़ी ई लगा रहे हैं, नी में भी और ती में भी, वो गलत है। सही बोलना तो कमाल की चीज़ होती है, सही बोलने की कोशिश करनी चाहिए। तो इसको पढ़ेंगे हम राजनीति, यानी कि इस वर्ड में ये जो दूसरा syllable है नीति वाला, उसमें नी पर स्ट्रेस है, दबाव है, ऐसा हमको समझना चाहिए। और ये स्ट्रेस है, इसके लिए इसको मैंने अंडरलाइन कर दिया है कि ये यहाँ पर स्ट्रेस है, तो इसको हम पढ़ेंगे राजनीति। आप समझ गए कि स्ट्रेस कैसे किसी वर्ड में, ऐसे ही जो इंग्लिश में वर्ड्स हैं उनमें स्ट्रेस कहाँ पर होगा, ये यही हम सीख रहे हैं आज। तो आ, मैं आपको ये बता दूं कि जैसे एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ, जैसे इंग्लिश में एक वर्ड है अबिलिटी। अब हम में से ज़्यादातर लोगों को नहीं पता कि इसमें स्ट्रेस कहाँ पर, इसलिए हम इसको बोलते हैं एबिलिटी। जब हम बोलते हैं एबिलिटी तो हम एक्चुअली ए पर स्ट्रेस डाल रहे हैं, जो कि गलत है। ए पर ज़्यादा देर तक रुक रहे हैं। उसमें A B I L I T Y, ये इसकी स्पेलिंग है। उसमें जो बी के बाद जो आई है उस पर स्ट्रेस है, यानी पहले syllable पर ही स्ट्रेस है, इसलिए उसका उच्चारण होगा अबिलिटी, यानी जो क्षमता होती है किसी की कि उसके अंदर ये अबिलिटी है कि नहीं है। तो ऐसे हमको स्ट्रेस सीखने से उच्चारण सीखने में मदद मिलेगी। अच्छा दोस्तों, इसमें जो अगला पॉइंट है सीखने के लिए वो ये है कि स्ट्रेस जो हम डालते हैं किसी भी वर्ड में, जो syllable पर हम स्ट्रेस डालेंगे तो उस syllable में जो जो वावल होगा, यानी जो वॉवेल होगा, उसी पर स्ट्रेस पड़ता है। तो मैंने लिख दिया ओनली ऑन ऑन वावल्स, जो स्ट्रेस पड़ता है वो सिर्फ वॉवेल्स पर पड़ता है, कॉन्सोनेंट पर स्ट्रेस नहीं पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, अब हमको सीखना चाहिए कि स्ट्रेस कितने प्रकार के हो सकते हैं। तो दो प्रकार के स्ट्रेस होते हैं मेनली, एक है प्राइमरी स्ट्रेस, दूसरा है सेकेंडरी स्ट्रेस। प्राइमरी स्ट्रेस का मतलब जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, प्राइमरी स्ट्रेस वो स्ट्रेस है जो वर्ड में हमको ज़्यादा देर तक जहां पर रुकना है वो प्राइमरी स्ट्रेस होता है, और जहां बिल्कुल कम देर तक रुकना है या नहीं के बराबर जोर डालना है वर्ड पर, वर्ड में उस पॉइंट पर, उसको सेकेंडरी स्ट्रेस कहते हैं। तो सेकेंडरी स्ट्रेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट प्राइमरी स्ट्रेस सीखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, प्राइमरी स्ट्रेस का जो चिन्ह आपको डिक्शनरी में मिलेगा, अच्छा आपके मन में ये सवाल आ सकता है कि हमको कैसे पता चलेगा किस वर्ड में कहां पर स्ट्रेस है। तो दोस्तों, इंग्लिश टू इंग्लिश डिक्शनरी कोई भी है, जब ऑक्सफोर्ड की तो है ही सबसे अच्छी ब्रिटिश इंग्लिश सीखने के लिए, अदरवाइज कोई भी English to English, English to Hindi नहीं और हिंदी टू इंग्लिश नहीं, इंग्लिश टू इंग्लिश डिक्शनरी में हर वर्ड के सामने उसका उच्चारण लिखा होता है। और आज जो मैं आपको बातें बता रहा हूं उसके बाद आपको, आप खुद से पता लगा सकते हैं वो उच्चारण देख के कि इसमें कहां पर स्ट्रेस है, मुझे कहां ज़्यादा देर तक रुकना चाहिए। तो जो, जो प्राइमरी स्ट्रेस का जो चिन्ह होता है, जो साइन है, वो इस प्रकार से होगा। कोई भी जब वर्ड शुरू होगा, जब उच्चारण लिखा होगा, आईपीए में उच्चारण लिखा होगा किसी वर्ड का, तो जिस भी syllable के ऊपर वो स्ट्रेस होगा, और अगर वो स्ट्रेस प्राइमरी स्ट्रेस है तो उस syllable के पहले आपको ऐसा चिन्ह देखेगा, ये ऊपर होता है। सेकेंडरी स्ट्रेस नीचे होता है वर्ड में, प्राइमरी स्ट्रेस ऊपर होता है, ये सीधी लाइन होती है। मैं अभी आपको एग्जाम्पल से बताता हूं। तो जैसे ये वर्ड, यही वर्ड जो मैंने लिखा था यहां पर, ये वाला प्रेजेंट, यही है, मैं आपको अभी मैंने लिख के इधर रखा है, मैं आपको बताता हूं। प्रेजेंट जब नाउन होगा तब इसका मीनिंग होता है उपहार, और इसका उच्चारण यहां पर लिखा है मैंने आईपीए में। अब मैंने आपसे कहा था शुरू में कि आपको वो मेरे दो वीडियोस देखने चाहिए, IPA international phonetic alphabet part one part two. वो इसलिए कहा था कि उनको देखने के बाद ही आप ये समझ पाएंगे कि ये मैं क्या, मैंने यहाँ पर क्या लिखा है, और जिन लोगों ने वो वीडियोस देखे हैं उनकी समझ में आसानी से आ जाएगा मैं क्या कह रहा हूँ। तो दोस्तों ये है उच्चारण। इसमें अगर आप देखेंगे दो syllable है, वो हम पहले से जानते हैं, पी आर ई एक syllable है, और ये Z E S E N T वाला दूसरा syllable है। तो अगर आप देखेंगे तो जो पहला syllable है उसके पहले ही ये प्राइमरी स्ट्रेस का मैंने साइन यहाँ पर लगा दिया है, यानी ये जो ई का साउंड है इसी पर आपको ज़्यादा देर तक रुकना है, और ई का बेसिक साउंड होता है ए का, इसीलिए आप इसको पढ़ेंगे प्रेजेंट, प्रेजेंट। हम आईपीए की क्लास में सीख चुके हैं कि इस ई को हमको क्या पढ़ना है, तो इंटरनेशनल फोनेटिक अल्फाबेट की क्लास में। तो इसको दोस्तों हम पढ़ेंगे प्रेजेंट। अब ये वर्ड मैंने यहाँ पर इसकी pronunciation लिखी है कि हिंदी में कि आप ठीक से समझ सकें। यहाँ प्रे को मैंने अंडरलाइन किया, यानी इसमें ये जो ए का साउंड है, जो पहला वाउल है, पहला syllable का वाउल है, उसी पर ज़्यादा देर रुकना है, इसलिए आप इस, आपको इसको पढ़ना चाहिए प्रेजेंट। तो इसको हम प्रेजेंट या प्रेजेंट नहीं पढ़ सकते क्योंकि इसमें जो प्राइमरी स्ट्रेस है वो पहले syllable पे है, तो हमको इसको पढ़ना चाहिए प्रेजेंट, प्रेजेंट। ये था प्राइमरी स्ट्रेस का एग्जाम्पल। अब हम सेकेंडरी स्ट्रेस का एग्जाम्पल सीखते हैं कि वो कैसे होगा। जैसे सेकेंडरी स्ट्रेस का निशान चिन्ह जो है वो नीचे होता है, तो मैंने आपको बताया, और एक वर्ड लिखा है मैंने यहाँ पर। अच्छा, सेकेंडरी स्ट्रेस के बारे में आपको ये बता दूं बात कि जैसे जो क्वाड्री सिलेबिक जो वर्ड्स होते हैं, यानी कि ऐसे वर्ड्स जिनमें तीन या चार सिलेबल्स हों, उनमें आपको ज़्यादातर, या जैसे कंपाउंड वर्ड्स होते हैं उनमें, मतलब जिसमें एक से ज़्यादा वर्ड्स हो और मिलके एक वर्ड बना हो, उनमें आपको ज़्यादातर सेकेंडरी स्ट्रेस देखने को मिलेगा। ये बात आपको याद रखनी चाहिए। तो जैसे ये वर्ड है, अब ये वर्ड इसकी स्पेलिंग है C O N T R I B U T I O N, ये एक नाउन है। इसको कैसे पढ़ेंगे हम? कंट्रीब्यूशन, कंट्रीब्यूशन, इस प्रकार से इसको पढ़ना है। इसको मैं ऐसे कैसे पढ़ रहा हूँ, मुझे कैसे मालूम कि यही उच्चारण होगा, क्योंकि मैं आईपीए देख के पढ़ रहा हूँ, इंटरनेशनल फोनेटिक अल्फाबेट, और मैं स्ट्रेस देख के पढ़ रहा हूँ। अब हम आते हैं इसके उच्चारण पे। जो पहला जो syllable है वो ये है कॉन। तो इसमें अगर आप देखेंगे तो ये सेकेंडरी स्ट्रेस से वर्ड शुरू है, यानी ये जो हिस्सा है कॉन, कंट्री, इसमें हमको ज़्यादा देर तक नहीं रुकना क्योंकि यहाँ पर सेकेंडरी स्ट्रेस है। कंट्री, इसे मैं कह रुक नहीं रहा, कंट्री ज़्यादा नहीं रुक रहा, कंट्री। लेकिन जो दूसरा syllable है, ये जो दूसरा हिस्सा है, इसमें ये जो यू का साउंड है, वाउल का साउंड, उसके पहले प्राइमरी स्ट्रेस लगा, स्ट्रेस लगा हुआ है, यानी हमको ये जो यू का साउंड है उसको वहाँ ज़्यादा देर तक रुकना है, तो हमको इसको पढ़ना चाहिए। अच्छा, उसके बाद है शन, तो हमको इसको पढ़ना चाहिए कंट्रीब्यूशन, कंट्रीब्यूशन, इस प्रकार से इसको पढ़ेंगे। हिंदी में इसका मीनिंग होता है योगदान, कि उसका कंट्रीब्यूशन बड़ा ही अच्छा था। तो दोस्तों इस प्रकार से आपको प्राइमरी स्ट्रेस और सेकेंडरी स्ट्रेस को आइडेंटिफाई करना है। आपको इसमें मेहनत करनी पड़ेगी। जो भी, जिस भी वर्ड का आप pronunciation सीखना चाहते हैं, आपको डिक्शनरी में वो वर्ड निकालना चाहिए, इंग्लिश टू इंग्लिश डिक्शनरी में। उस वर्ड के सामने उच्चारण लिखा होगा, प्राइमरी स्ट्रेस का चिन्ह होगा, सेकेंडरी स्ट्रेस का चिन्ह होगा। आईपीए में आपको बता ही चुका हूँ इंटरनेशनल फोनेटिक अल्फाबेट क्या होता है। वो सारा मिला करके फिर आपको किसी भी वर्ड का करेक्ट pronunciation सीखने की कोशिश करनी चाहिए। ये एक टाइम टेकिंग प्रोसेस है, बट काफ़ी फ़ायदेमंद है। अगर थोड़ी सी मेहनत कर ली जाए तो आपका उच्चारण काफ़ी अच्छा हो सकता है। वैसे भी दोस्तों, जो आसानी से चीज़ मिल जाए उसकी बहुत ज़्यादा वैल्यू नहीं होती, लेकिन जो चीज़ बहुत मुश्किल से तपस्या करके मिलती है वो काफ़ी वैल्यूएबल होती है। इसीलिए करेक्ट pronunciation सीखने के लिए आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए कि वर्ड स्ट्रेस क्या होता है, स्ट्रेस के चिन्ह क्या होते हैं, syllable क्या होता है, कहाँ पर स्ट्रेस डालेंगे। ये अच्छा, syllable stress के रूल्स भी कुछ हैं, लेकिन वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है, इसलिए उन रूल्स पर डिपेंड नहीं रह के हर वर्ड का pronunciation डिक्शनरी में जाके देखना चाहिए। ऐसा मैं आपको सजेस्ट करूंगा। मैं आपको ये पर्सनल एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ, क्योंकि मैंने बरसों इसके ऊपर मेहनत की है। मैं ये नहीं कहता कि आपको भी बरसों लग जाएंगे, मुझे बरसों इसलिए लगे कि मुझे सिखाने वाला कोई नहीं था, लेकिन आप लोगों को कम से कम मैं बता तो रहा हूँ, क्योंकि ये बातें बताने वाले टीचर्स कहाँ इंडिया में नहीं के बराबर है। अच्छा दोस्तों, मैं आपको syllable stress का और pronunciation का एक चमत्कार दिखाता हूँ। अब आपको पता चलेगा कि pronunciation कितना इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, करेक्ट pronunciation, और कैसे अगर हम किसी वर्ड का pronunciation जो है वो ना करके कुछ और कर दे तो कैसे अर्थ का अनर्थ हो सकता है, वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे मैंने आपको दो बार तीन बार बताया कि ये वर्ड है प्रेजेंट, और जब ये नाउन होता है तब उच्चारण होता है प्रेजेंट, और इसका मीनिंग है उपहार या गिफ्ट, इंग्लिश में उपहार जब हम देते हैं किसी को। अच्छा दोस्तों, वही बात मैं आपको फिर से बात, इसी वर्ड को मैं थोड़ा आपको डिटेल में बताता हूं। आप देखिए उच्चारण का क्या चमत्कार हो सकता है। प्रेजेंट, ये अब मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। ये नाउन भी होता है और एडजेक्टिव होता है। नाउन में इसका मीनिंग होता है उपहार, जो मैं आपको चार पांच बार बता चुका हूं। जब ये एडजेक्टिव यानी विशेषण होता है तब इसका मीनिंग होता है उपस्थित। हम कहते हैं ना, I am present in the class, he was present in the class, तब जो वो जो प्रेजेंट है वो एडजेक्टिव होता है, विशेषण होता है। तब तो इसका उच्चारण होता है प्रेजेंट, जैसा मैं आपको बता रहा था। अच्छा, अब मैंने इसका उच्चारण यहां पर आईपीए में, इंटरनेशनल फोनेटिक अल्फाबेट में स्ट्रेस के साथ लिखा है। तो, तो दोस्तों मैं आपको दिखाता हूं, ये रहा प्राइमरी स्ट्रेस, यानी आपको पहले वाले syllable पे स्ट्रेस डालना है, प्रे, और ये है जेंट, तो प्रेजेंट। ये मैंने इधर, इधर भी आपको बताया था। यही वर्ड वर्ब भी होता है, क्रिया भी होता है। इंग्लिश में एक ही वर्ड नाउन भी हो सकता है, वर्ब भी हो सकता है। नाउन में अलग मीनिंग होती है, वर्ब में अलग मीनिंग होती है, और जनरली सामान्य तौर पर उच्चारण भी अलग-अलग होता है। अब हम सीखते हैं कि अगर इसी वर्ड को मैं वर्ब की तरह यूज करूं तो इसका मीनिंग क्या हो जाएगा। इसका मीनिंग हो जाएगा उपहार देना। He presented me a pen, उसने मुझे एक कलम उपहार में दी, तब मीनिंग हो गया उपहार देना। लेकिन उच्चारण बदल जाएगा। कैसे, और ये बदल जाएगा ये हमको कैसे पता चलेगा? ये हमको तब हम जान सकते हैं अगर हमको इंटरनेशनल फोनेटिक अल्फाबेट और वर्ड स्ट्रेस पता हो और डिक्शनरी में हमको देखना आता हो। तो दोस्तों ऐसे उच्चारण लिखा है। अब अगर आप इसका उच्चारण देखें तो पहला जो syllable है वो है प्री, उसके बाद प्राइमरी स्ट्रेस का चिन्ह है, यानी कि इस वर्ड में जो स्ट्रेस पड़ेगा वो दूसरे syllable पर पड़ेगा। तो दूसरा syllable क्या है, ये, ये यहां पर लिखा हुआ है जेड ई एन टी, यानी इसको पढ़ना है हमको प्रेजेंट।
अब देखा आपने दोस्तों, जब ये नाउन या एडजेक्टिव होगा तो इसका उच्चारण होगा प्रेजेंट, जब ये वर्ब की तरह यूज करेंगे तो इसका उच्चारण होगा प्रेजेंट। जैसे मैं आपको सेंटेंस में बोल के बताता हूं, उसने मुझे एक उपहार दिया, he gave me a present. उसने मुझे एक कलम उपहार में दी, इसमें मुझे अब इसको उपहार देने को वर्ब की तरह यूज करना है, तो मैं बोलूंगा he presented me a pen, न कि he presented me a pen. Presented एकदम गलत उच्चारण है, प्रेजेंटेड, इस प्रकार से आपको बोलना है। तो आप देख रहे हैं कैसे हमको उच्चारण सीखना चाहिए, वर्ड स्ट्रेस सीख के कैसे हम करेक्ट pronunciation सीख सकते हैं। अब मैं आपको एक दूसरा कमाल की, दूसरे एक, एक बात बताता हूं जो बहुत ही कमाल की है। जैसे ये वर्ड मैंने आपको इधर बताया था पहले कि इसको हम पढ़ेंगे, जब ये वर्ब होता है तो इसका उच्चारण होता है रिप्रेजेंट और इसका मीनिंग है दोबारा से प्रस्तुत करना। अच्छा दोस्तों, कई बार ऐसे होता है कि कोई वर्ड अगर वर्ब है, वर्ब में ही उसके दो उच्चारण हो सकते हैं और दोनों उच्चारणों की सिर्फ उच्चारण के कारण मीनिंग अलग-अलग हो सकती है। है ना कमाल की बात? तो वो कमाल दोस्तों यहां पर है। यही वर्ड मैंने दोबारा से यहां पर लिखा है, ये भी वर्ब है लेकिन इसका उच्चारण अलग है और इसलिए इसकी मीनिंग भी अलग है। तो इसका उच्चारण कैसे है वो हम, अ, स्ट्रेस से समझते हैं। यहां मैंने इसका pronunciation लिखा है। इसमें दोस्तों ये जो वर्ड है ये सेकेंडरी स्ट्रेस से स्टार्ट हो रहा है, यानी पहला syllable जो है, पहला जो हिस्सा होगा उसमें ज़्यादा आपको नहीं रुकना, ज़्यादा स्ट्रेस नहीं डालना है। तो हम इसको पढ़ेंगे रैपरी, ये है रैपरी। और दूसरे हिस्से में जो दूसरा syllable है उसमें, मतलब जो फाइनल syllable है उसके पहले प्राइमरी स्ट्रेस का चिन्ह लगा हुआ, अगर आप यहां ध्यान से देखें तो इसको हमको पढ़ना है रिप्रेजेंट। ये था रिप्रेजेंट, अब हम रिप्रेजेंट, अब हम पढ़ रहे हैं रिप्रेजेंट। तो रिप्रेजेंट जब इसका उच्चारण होगा तब इसका मीनिंग होता है प्रतिनिधित्व करना। जैसे मान लेते हैं आपके घर में एलजी कंपनी की तरफ से एक आदमी आया कि जी मैं एलजी कंपनी की तरफ से आया हूं, तो बोलेगा आई रिप्रेजेंट एलजी, यानी मैं एलजी का प्रतिनिधित्व करता हूं, ऐसा वो कह रहा है। इसी वर्ड से दोस्तों बना है रिप्रेजेंटेटिव। रिप्रेजेंटेटिव हम बोलते हैं ना मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव, ऐसे बोलना चाहिए ना कि मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव। अब आप देख रहे हैं कितना <laughs> कितना अर्थ का अनर्थ हो सकता है। तो रिप्रेजेंट जब इसका उच्चारण होगा तब ये होगा पुनः दोबारा से प्रस्तुत करना, और रिप्रेजेंट जब इसका उच्चारण होगा तो इसका मीनिंग होगा प्रतिनिधित्व करना, और उसी से बना है नाउन रिप्रेजेंटेटिव। तो दोस्तों ये है उच्चारण का कमाल, वर्ड स्ट्रेस का कमाल। तो, आ, मुझे उम्मीद है कि आप सारी बातें समझ ही गए। आपको तीन वीडियोस एक साथ देखने चाहिए एक एक करके। कौन कौन से? International phonetic alphabet part one, international phonetic alphabet part two, और उसके बाद आपको ये वीडियो देखना चाहिए वर्ड स्ट्रेस। उसके बाद आपको हर वर्ड को, आ, को डिक्शनरी में, इंग्लिश टू इंग्लिश डिक्शनरी में उस वर्ड के सामने उसका pronunciation लिखा होगा। फिर आपको आईपीए प्लस वर्ड स्ट्रेस के साथ मिला के एक वर्ड के pronunciation को सीखने की कोशिश करनी चाहिए।
इसमें आपको कामयाबी मिलेगी pronunciation को सीखने में। अगर इसमें दिक्कत हो, फिर भी दिक्कत हो जाती है कई बार, समझ में नहीं आता, तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में एक online English to English dictionary आपको डाउनलोड करनी चाहिए। डिक्शनरी डॉट कॉम करके एक है, एक डिक्शनरी ऑनलाइन है, हालांकि वो अमेरिकन इंग्लिश की है, बट फिर भी उससे आपका काम हो जाएगा। तो आप, या ऑक्सफर्ड की भी डिक्शनरी है ऑनलाइन, उसको भी आप डाउनलोड कर सकते हैं अपने फ़ोन पे। और फिर आपको डिक्शनरी में, पहले पेपर वाली डिक्शनरी में आपको समझना चाहिए, फिर उसके बाद आपको वहाँ पर सुनने का ऑप्शन होता है, उसको प्रेस करेंगे आप तो आपको वो बोल के भी सुनाएगा कि क्या pronunciation, फिर दोनों को मिला के आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो आपको दोस्तों मेहनत करनी पड़ेगी। मुझे उम्मीद है कि अब आपकी समझ में सारी बातें आ गई हैं। अगर आपको आज की क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ तो शेयर ज़रूर करें। मैं चाहता हूं कि इसका फ़ायदा जितने ज़्यादा लोग उठा सकते हैं उनको उठाना चाहिए। अच्छा दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करेंगे तो आपको मेरे वीडियोस मिलते रहेंगे, आपको नोटिफिकेशंस मिलती रहेंगी, वो कहने की बात नहीं है। इसके अलावा दोस्तों, अगर कोई भी ऐसा टॉपिक है जिस पर आप चाहते हैं कि मैं आपको एक वीडियो बना के दे दूं, कोई ऐसी चीज़ जो समझ में नहीं आ रही हो आपके कि इसमें क्या भेद है, चाहे वो ग्रामर का टॉपिक है, चाहे pronunciation का है, चाहे सेंटेंस मेकिंग का है, जैसे सेंटेंसेज में स्ट्रक्चर्स होते हैं, कुछ बहुत ही डिफिकल्ट स्ट्रक्चर्स होते हैं, समझ में नहीं आता कि इसमें कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच कहाँ पर यूज़ हुआ है, कहाँ पर एडवर्ब फ्रेज यूज़ हुआ है, कहाँ पर प्रेपोजिशनल फ्रेज यूज़ हुआ है, कहाँ पर नाउन फ्रेज है, कहाँ पर नाउन क्लॉज है, स्टूडेंट्स परेशान हो जाते हैं। कोई भी इस तरह की समस्या हो तो आप मुझे बताइए, मैं उस पर एक वीडियो बना करके आपको दे दूंगा। Thank you very much. आप रोज़ मेरे साथ इतना टाइम बिता के चीज़ों को सीखने की कोशिश कर रहे हैं, मैं इस बात को अप्रिशिएट करता हूँ। Thank you very much. I will see you soon. Bye bye.